सब्सक्राइब कीजी हमारे चैनल स्टडी फो ड्रीम्स को और स्टडी से रिल्टिट सबसे अच्छी वीडियो सबसे पहले पाने के लिए बैल आइकन पर क्लिक करें हलो नमस्कार दोस्तों मैं हो अब देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल स्टडी फो डीम्स तो आज हम बात करने वाले हैं CISF कोंस्टेवल CISF हैड कोंस्टेवल की जो बैकन सी आई हुए है बहुत ही एजी तरीके से क्योंकि मैंने भी इसका एक्जम दिया था लास्ट टाइम जब इसकी बैकन सी निकली थी तो मैंने काफी अच्छा स्कोर किया था और मैंने इसकी टैपिंग भी दी थी तो मैं आपको बता सकता हूँ को चैसी टेप्स की जिनके वेज़े से मेरा से अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें अगर आपने हमारा चैनल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए क्योंकि ऐसी ही हम वीडियो आपके लिए लाते रहते हैं और फैड कॉंस्टेबल की जो निव वेकंसी हैं 2019 में उनके बारे में और मैं आपको पूरी डिटिल में उसकी पहले जानकारी देता हूं उसकी कुछ बेसिक इंफॉर्मिशन जो आपको जुरूर पता होनी चाहिए तो मैं बता दूँ उसके जो एप्लिकेशन फॉर्म बनने स् कर सकते हैं आप उसमें नहीं कर सकते हैं तो एरूंड 328 वेकंसी हैं जो की ओपन के लिए हैं और उसमें आप भी अपलाई कर सकते हैं कोई भी कैंडिडेट उसके लिए अपलाई कर सकता हैं तो 328 वेकंसी है काफी बड़या वेकंसी नहीं थी तो काफी बड़या चांस है औ आप 12 पास होने चाहिए, साथ में आपको टाइपिंग आनी चाहिए, हिंदी और इंग्लिस में से किसी एक में आती हो, अगर आपको हिंदी में टाइपिंग आती है, तो आपको हिंदी में जो टाइपिंग होनी चाहिए, वो 30 की स्पीड होनी और जो आपकी जो English में अगर आपकी typing is तो English में आपकी typing होनी चाहिए 35 but permanent ठीक है यह आपकी होनी चाहिए qualification के बारे में हम बات कर चुके हैं अगर हम बात करें कि इसमें जो 4 stage में आपका यह पूरा होता है 4 stage में आपका selection process है 4 stage में 1st में जो आपका होगा इसमें DBPST होता है, Document Verification और आपका PST, यानि Physical Standard Test, जिसमें केवल आपकी नापतोल होती है, नापतोल में आपकी chest और hide ना पी जाती है, और कोई नहीं होता है, और इसमें आपका physical नहीं होता है सबसे अच्छी बात है, जिन लोगों का physical weak होता है, उन्हें काफी problem होती है कि हम कौन सी job देखें, तो मैं आपको उता दूँ अगर आपका physical थोड़ा भी weak है अगर कोई भी दिक्कत है, तो आपके लिए सबसे best job है, आप इस job के लिए apply कर सकते हैं, best opportunity है आपके लिए, आप इसमें apply कर सकते हैं कोई दिक्कत नहीं, आराम से selection हो जाएगा आप बात करें, कि इसका जो slave us होता है, वो slave us कैसा होता है तो slave us के लिए मैं बता दूँ, अगर आपने कभी SSC GD के लिए apply क्या हो हो, तो same, ऐसा ही इसका slave us होता है, चार बार्ड में divide होता है यानि चार बार्ड में आपका आता है hundred question का, 25 के आपकी reasoning होती है, 25 की math होती है 25 के आपका general knowledge होता है और 25 के आपकी हिंदी है, इंग्लिज में से एक आपको optional choose करना होता है कि आप कौन सा choose करेंगे, वो आपका होता है, और फिर उसके बाद होता है skill test, यानि आपका typing test और उसके बाद जो आपका होता है, वो final, last में होता है आपका medical test, यही आपकी stage होती है, और तो इसके बारे में मैं आपको almost पूरा complete बता चुक हूँ, 100 रुपी की fees होगी आपकी और बात कर ले, SC, ST female के लिए, इनके लिए कोई fees नहीं होगी, जो आपकी height होनी चाहिए, वो 165 cm होनी चाहिए, जनरल और OVC और SC category में, अगर आप ST से belong करते हैं, तो 162.5 cm होनी चाहिए, यानि 162.5 cm आपकी height होनी चाहिए, तो यह पूरा criteria है, जो आपके पास होना चाहिए, अगर आपके पास यह सारी चीज हैं, तो आप इसके लिए form बढ़ सकते हैं, जैसा कि मैं बता चुक हूँ, अगर आपका थोड़ा भी physical week है, तो सबसे बड़े हा opportunity है, कि आप इसके लिए form apply कर सकते हैं, अब चलिए बात कर लेते हैं, कि इसकी job profile क्या होती है, तो मैं आपको बता दूँ, कि एक head constable की post होती है, अगर आपने देखा हो, तो जो defense में होते हैं, यहाँ पर तीन feet लगती है, वो head constable होते हैं और head constable के बात सीधे बनते ASI, अगर मानगे चलिए, आप constable से बढ़ती होते हैं अगर आप सीधे head constable में जाते हैं, तो आप inspector तक आराम से चले जाओगे, कोई दिक्कत नहीं हो, और सबसे main बात ही है, department इतना अच्छा है, clerical department है, आपको कोई दिक्कत भी नहीं होने वाली है, in future, और बात करें, जैसा कि आप सभी को पता है, यह CISF है, CISF का आपको पता है, कि काफे बड़े काम होता है, जो भी द्योगिक केंदर होते हैं, अपने बारत सरकार के, उनीकी सुरक्षा के लिए फोर्स लगाई जाती है, जैसे कि आपकी हो सकती है, जादा तर city areas में आपकी पोस्टिंग होगी, तो वहाँ पे आपके लिए आगे के लिए scope भी अच्छा है, कि आप आगे के लिए तैयारी कर सकते हैं आराम से, तो आप देखें, मैं आपको बता दूँ कि लास्ट टाइम मैंने इसका exam दिया था, जब मैंने इसका exam दिया था, तो मेरे ठीक थी, around 40 की स्पीड में निकाल दाता है, इंग्लिस में, बट फिर भी मैं fail हो गया, उसके कुछ रीजन है, वो मैं आपको बताने वाला हूँ कि आपको कौन सी गलती नहीं करनी है, तो देखें, पहले मैं बात करूँ, आपका PST और DV तो नॉर्मली होई जाएगा, फिर रिटेन एक्जाम की बात करूँ, तो रिटेन एक्जाम बहुत ज़्यादा टफ लेबल का नहीं आता है, एक दम moderate लेबल का पूछा जाता है, इसी की बैज़े से इसकी cutoff भी high जाती है, अगर मान लीजे, around around कम से कम आपके 80 marks होने चाहिए, जनरल के टिग्रे में हैं तो आप, तब जाके आप expect करना कि आपका number आ जागा, क्योंकि यहाँ पर typing के लिए number of candidate बहुत ज़्यादा नहीं बुलाते हैं यह लोग, जैसे कि अगर बात करने CRPF में CRPF में अगर आप head constable का दोगे, आसानी से written exam पास हो जाएगा, लेकिन यहाँ पर आसानी से नहीं होता, BASF और CASF में इनकी cutoff है जो high जाती हैं, क्योंकि यह जो ratio में ज़्यादा candidate को नहीं बुलाते हैं typing के लिए, बड़ अगर आप written exam पास कर गए, और आपकी typing अच्छी है तो selection आपका definitely sure हो जाएगा, क्योंकि बहुत जादा candidate नहीं होंगे, तो अब written exam के लिए मैं आपको कुछ tips बता जिता हूँ, तो इन चीजों का आप note कर लीजेगा, जैसा कि जब आप written exam दे, तो आपको अपनी तयारी जो करनी है, बहुत अच्छे level से तयारी करेगा, हालंकि सबी लोग अच्छे तरीके से तयारी करते हैं, बट जब क्या होता है, जब paper ज़्यादा इसी आता है ना, तो उसमें क्या होता है, गलतिया होने के chances होते हैं, और ये confirm है के merit उसकी हाई जानी है, cut off हाई जानी है, तो उसमें क्या होता है, हमारी जो छोड़ी छोड़ी छोड आपको आराम से paper देना है जिससे कि आप बढ़िया score कर पाऊ वहाँ पे और मुझे उम्मीद है अगर आप आराम से दोगे तो आराम से बढ़िया score कोई भी वहाँ पे chess कर सकता है कोई दिक्कत नहीं है बात आती है skill test की तो दीखे skill test के लिए मैं आपको बता दूँ 10 minute का typing test होत आता तो 35-40 speed आराम से निकालता था कोई दिक्कत नहीं थी बट मेरे साथ दिक्कत थी accuracy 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 में क्या होता है जब हम वहाँ पर typing test दे रहे होते हैं घर पर दे रहे होते हैं उसमें दोनों में बहुत बड़ा अंतर होता है यहां पर हमारे पास कोई प्रेशन नहीं होता और हम बिल्कुल भी nervous फील नहीं करते हैं तो यहां आराम से गलतियां होती हैं हम उने सुधार कर लेते हैं और इंप्रूमेंट करके आराम से accuracy को सही ले आते हैं बट वहाँ क्या होता है अगर एक बार आपसे गलतियां होने लगी न तो ध्रादर गलति होती है और क्या करते हैं बहुत सारी गलतियां करते हैं यहां फिर घलत करते हैं फटाफट होता है कि उसका नतिज़कों निकलता हिक है कि मेरे साध भी सेम यही हुआ था कि वहां पे जबना टैबिंग कर रहा था तो लुदा आ ही पर अचानक से 3-4 वर्ड गलत हो गए, उसके चक्कर में मैंने 4-6 और गलत हो गए, तो बहुत जादा इरिटेशन होने लगए और फिर मैं जल्दी फड़ाफट करने लगए, उस चक्कर में एकुरिशी बहुत खराब हो गई, तो टाइपिंग की स्पीड हलांक ही बढ़े आत तो आपको अपनी एकुरिशी बहुत सबसे जादा फोकस करना है, जब आपको एकदम confidence होगा कि मैं गलतियां नहीं करूँगा, तो अगर आपकी माल लीजिए 35 की भी speed आती है, तब भी भी आप पास हो जाएंगे, क्योंकि वहाँ पे speed जब आप एकुरिशी बहुत करके चल जो आपका आता है medical, medical के लिए बहुत मतलब जैसा कि defense में होता है, उसी तरीके से आपका medical कराया जाता है, हालंकि मैंने CISF head constable का medical नहीं दिया है, बट एक दो दोस्ते जिनका medical भी हुआता तो मुझे उनसे पता चलाता है, बहुत ज्यादा tough नहीं होता है, तो देखिए बह बहुत अच्छी opportunity है, job बहुत अच्छी है, सीधा आपको head constable के लिए appoint किया जाएगा, और जब सीधा head constable आप बनेंगे, तो उपर जो आपके post है, वो बहुत जली आप achieve कर सकते हैं, department भी अच्छा है, departmental भरतिया निकलती रहती हैं, जैसे कि इसमें भी 64 जो vacancy है, वो department के ल होंगी, तो इसलिए देखिए, आपको अच्छे से तयारी करनी है, बात कलने के written exam कब होगा, लगवक्त 3-4 महिने के around, around आपका written exam confirm है, कि फरवरी आपका form बरे जाएंगे, अब मार्च, अपरेल, माई, लगवक्त माई, जून में आपका exam करा लिया जाएगा, तो बहुत ज जादा time होगा, या कुछ नहीं, merit बहुत जादा high नहीं दाएगी, क्योंकि typing test होता है, तो मैं आपको definitely sure बता रहूं, इसकी जो cutoff होती है, काफी highs आती है, और जब आप exam देंगे, खुद आपको पता चल जागा, हर एक बंदा बूलेगा, मेरा बहुत अच्छा हुआ, और 70 75 प्लस सब ऐसे ही बताएंगे, क्योंकि बहुत ज़्यादा फरक नहीं रहता, जब paper बहुत ज़्यादा easy होता है, तो बहुत ज़्यादा पढ़ने ना पढ़ने वालों में बहुत ज़्यादा difference नहीं होता, पढ़ने वाला दो चान नमबर उपर ही होता है, लेकिन वो दो च सारी चीजे clear हो गए होंगी, और जो भी मैंने आपको tips दी है, आप उने follow करेंगे, और आपके काम जरूर रहेंगी, अगर वीडियो अच्छी लगी हो, तो वीडियो को like करें, और वीडियो को दोस्तों के साथ share जरूर करें, अगर आपने अब तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किय जय हिन, जय वारत